koreasat 113 डिग्री ईस्ट की अपडेट काफ़ी दिनों से चल रही है, जिसके ऊपर ए स्पोर्ट, समा इंटरटेनमेंट और समा न्यूज़ का चैनल चल रहा है। हमारा काम है आप दोस्तों को अपडेट देना। कोरिया सेट 113 डिग्री ईस्ट की सेटिंग asiasat7 के साथ अगर आप ये सेटेलाइट लगाना चाहते हैं तो आप किस जगह पे इजीली ट्रैक कर सकते हैं। समा इंटरटेनमेंट ठीक है, हमारे पास से बिल्कुल ओके चल रहा है जी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है जी आप तमाम दोस्तों के। उम्मीद करता हूँ जी आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं हूं अब्दुल गफ़ार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Tech Ghaffar. आज एक बार फिर से एक न्यू वीडियो के साथ आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ। आप तमाम दोस्तों को पता है कोरिया सेट 113 डिग्री ईस्ट वाली जो सेटेलाइट है वो उसके ऊपर फीड के चैनल आते हैं। प्रॉपर सेटेलाइट नहीं है, लेकिन हमारा काम है आप दोस्तों को अपडेट देना। और दो फीट डिश के ऊपर आज इसकी सेटिंग आप दोस्तों को नहीं समझाऊंगा, सारी चीज़ें वीडियो में होंगी, तो आप दोस्तों ने वीडियो कंप्लीट देखनी है। आगे बढ़ने से पहले जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं जी, चैनल को आपने सब्सक्राइब कर लेना है और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना है ताकि नेक्स्ट भी इस तरह की वीडियो आप दोस्तों को मिलती रहे। कोरिया सेट 113 डिग्री ईस्ट लगाने के लिए आप दोस्तों ने सेटेलाइट फाइंडर के ऊपर या रिसीवर के ऊपर आपने फ्रिक्वेंसी लगा लेनी है। बारह दो सौ पचहत्तर हॉरिजॉन्टल दो हज़ार या वन ट्रिपल नाइन आपने फ्रिक्वेंसी लगा लेनी है। फ्रिक्वेंसी लगाने के बाद हम चेक करते हैं कि क्या अगर हमारे पास asiasat7 लगी हुई है तो asiasat7 के साथ हम कोरिया सात 113 डिग्री ईस्ट लगा सकते हैं, जिसके ऊपर ए स्पोर्ट और समा इंटरटेनमेंट या समा न्यूज़ का चैनल चल रहा है। और आज की वीडियो में ये सेटेलाइट आपको ट्यून करके भी बताऊंगा कि टोटल चैनल हमारे पास इस सेटेलाइट के कितने रिसीव होते हैं। एक बाइक की डिश की सेटिंग करने आया था, सोचा आप दोस्तों के लिए एक छोटी सी अपडेट की वीडियो बना दूं ताकि आप दोस्त भी अगर ये सेटेलाइट लगाना चाहें तो अपने पास लगा सकें। तो कोरिया साथ लगाने के लिए जी dvd satellite finder के ऊपर मैंने सिग्नल जूम किए हुए हैं। आप दोस्तों को पता भी है, जब भी आप एयरटेल 108 डिग्री ईस्ट लगाते हैं या तो आपने ये कड़ा काटना होता है या 108 डिग्री ईस्ट लगाने के लिए आपको एल एन बी इस तरह लगानी पड़ती है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि अगर 108 डिग्री ईस्ट यहाँ पे आ रही है तो कोरिया साथ 113 डिग्री ईस्ट इससे ऊपर वाली साइड पे आएगी या आगे वाली साइड पे आएगी, ठीक हो गया। अगर आप सिंगल सेटेलाइट ये लगाना चाहें तो ये डिश के पीछे खड़े होके लेफ्ट साइड पे हमारी सेटेलाइट आती है। अब चूंकि हम मल्टी सेटअप में इसको लगा रहे हैं तो ये हमारी राइट साइड पे आएगी। तो एयरटेल 108 डिग्री ईस्ट के बाद यहाँ पे सिग्नल फ्लक्चुएट करते हुए आपको नज़र आ रहे होंगे, 10% तक सिग्नल आ रहे हैं। यहाँ पे हमारे पास एयरटेल 108 डिग्री ईस्ट आता है। हल्का सा हमने क्या करना है जी, एल एन बी को आगे वाली साइड पे लेके जाना है तो कोरिया साथ 113 डिग्री ईस्ट के सिग्नल हमें मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप दोस्तों को नज़र आ रहा होगा एल एन बी की जो स्ट्रेंथ है वो हमारे पास बढ़ रही है। और इसके साथ साथ अगर आप दोस्तों को यहाँ पे दिखाऊं तो dvd satellite finder के ऊपर मेरे पास 72-71% तक सिग्नल आ रहे हैं जी कोरिया साथ 113 डिग्री ईस्ट के। और यहाँ पे सिग्नल सबसे पहले मैं लॉक करता हूँ जी। लॉक करने के बाद इसकी चैनल लिस्ट भी आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा। यहाँ पे करीब करके भी मैं आप दोस्तों को दिखा देता हूँ एक बार। जब भी आप एयरटेल 108 डिग्री ईस्ट लगाते हो तो यहाँ पे एल एन बी आपको रखनी पड़ती है।
ठीक है। अब चूँकि हमने 113 डिग्री ईस्ट की तरफ जाना है तो एल एन बी को हल्का सा हमने आगे की तरफ करना है जी, ठीक है। ये आप दोस्तों देख सकते हैं जी, नीचे आपको फाइंडर भी नज़र आ रहा होगा, ठीक है। और साथ साथ एल एन बी को हल्का फुल्का जो है वो आगे पीछे मैं कर रहा हूँ तो सिग्नल मेरे पास आ रहे हैं। तो ये देखें यहाँ पे हमारे पास सिग्नल लॉक हो चुके हैं जी, 74% तक सिग्नल कोरिया साथ 113 डिग्री ईस्ट के एशिया सेट 7 के साथ हमें मिल चुके हैं। यहाँ पे करीब करके भी आपको दिखा देता हूँ कैमरा, ठीक है। और फ्रिक्वेंसी भी आप दोस्तों देख लें जी, 74% तक सिग्नल इसके हमारे पास आ चुके हैं। अब इस सेटेलाइट को स्कैन कर लेते हैं जी, स्कैन करके हम देखते हैं कि टोटल चैनल हमें इस सेटेलाइट के कितने मिलते हैं। तो एल एन बी को जुगाड़ की मदद से यहाँ पे मैंने फिक्स कर लिया है, ठीक है, कोरिया साथ 113 डिग्री ईस्ट को। और सेटेलाइट फाइंडर के ऊपर आप दोस्तों को यहाँ पे सिग्नल भी मैं चेक करवा देता हूँ जी, 74% तक सिग्नल मेरे पास आ चुके हैं। और यहाँ पे अगर आप दोस्तों को दिखाया जाए तो समा इंटरटेनमेंट, ठीक है, हमारे पास से बिल्कुल ओके चल रहा है जी। इसके अलावा नेक्स्ट चैनल टीवी 101 के नाम पे है, इसके सिग्नल हमारे पास से नहीं आ रहे। तो दोस्तों इसको ट्यून करने के बाद भी मैंने चेक किया है तो इसी फ्रिक्वेंसी के ही सिग्नल मेरे पास यहाँ पे रिसीव हुए हैं। और आज की डेट में अगर आप दोस्तों को बताया जाए तो ए स्पोर्ट इस सेटेलाइट के ऊपर वर्किंग में नहीं है। कुछ दिन पहले इस सेटेलाइट के ऊपर ए स्पोर्ट चल रहा था जो कि एच डी नहीं था, एच डी मोड पे चल रहा था। तो ये थी छोटी सी अपडेट। अगर आप दोस्त भी कोरिया साथ 113 डिग्री ईस्ट एशिया सेट 7 के साथ लगाना चाहें तो कुछ इस तरह की सेटिंग होगी एल एन बी की, और यहाँ पे ये एल एन बी एडजस्ट होती है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आप दोस्तों को अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ इस तरह की एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।